हेलो दोस्तों लापटाप माचना में आपका स्वागत है मैं आपका दोस्त शान आज फिर आपके सामने एक नई वीडियो के साथ और हमेशा confused रहते हैं कि आपने laptop कौन सा लेना है आज हम इसी confusion को दूर करने के लिए आपके पास हैं काफी viewers डिमांड कर रहे थे कि हमें आप यह तो unbox कर देते यह laptop की specification है यह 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 लेगिन हमारी working के लिए यह सही है या नहीं है यह decide करने में हमें काफी problem होती है तो आज हम इसी बारे में discussion करेंगे तो दोस्तों कहीं मत जाएगा वीडियो बहुत दमाकेदार होने वाली है अगर आपने अभी तक हमारा laptop master channel सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरू करेंगे बैल आइकन जरू पैस कर देजिगे सबसे पहले मैं आपको बदा दूँ हम यह वीडियो दो पार्ट में बनाएंगे यह जो फस्ट पार्ट हमारा है यह हम डिसकर्स करेंगे कि अगर आपका एक budget limited है आप एक limited budget के अंदर laptop लेना चाह रहे हैं लेकिन आप चाहते हैं कि मैं उतना ही budget घर्च करू जितना मेरे को working हो जाए जतने हमारा laptop यूज हो जाए और market में काफी segment वो भी है जिनको problem नहीं होती है कि budget की हमें laptop चाहिए बहुत sleek चाहिए light weight चाहिए या बहुत है भी performance के ले चाहिए budget कोई problem माय नहीं रखता एक लाख है दो लाख है कोई भी budget हमारे लिए matter नहीं करता एक वीडियो हम उ budget के according आपको कौन सा laptop लेना चाहिए इससे पहले question आता है कि हम laptop purchase करें online करें offline करें offline में भी हमारे पास options होती है बड़े-बड़े stores है multi brands जो बहुत appliances रखते हैं वो laptop भी रखते हैं और एक हमारे पास option आती है exclusive stores की जैसे HP के अंदर HP World है Dell exclusive store है Lenovo exclusive store है Asus exclusive store है या Acer Wall है mostly यह 5 market के या एक option और आती है Apple की वह Apple के discussion भी हम next video में करेंगे तो यह हमारे पास option आती है हम इन में से किस format में जाए तो हमने बहुत detail वीडियो बनाई थी इस बारे में जो आप हमारे description में आप link मिल जाएगा यह वीडियो हमारे इसी बारे में थी कि आपने laptop online बाइं करने चाहिए offline करना चाहिए या फिर exclusive stores पे जाना है या multi brands पे जाना है तो चलिए हम सबसे पहले divide करते हैं category को कि आप student है एक student based पे चाहिए या आप अपने business के लिए ले रहे हैं कि आपको सिरफ और सिरफ वीडियो conferencing करनी है आपको net surfing करनी है word excel point करना है आप चाहते हैं मैं budget बहुत programming करनी है coding करनी है आप किस laptop पे जाएं यह हमारे दो सेग्मेंट आते हैं और हम शुरू से स्टार्ट करते हैं अगर हम चेक करेंगे तो सबसे पहला हमारा laptop के अंदर सेग्मेंट आता है सेल्रों इंटल सेल्रों इंटल Pentium Quad-Core और AMD Athlon यह हमारा एक सेग्मेंट आता है इस प् 50,000 के अप्रॉक्स पे रहता है और उसके आगे होता है i7 या Ryzen 7 जो 60,000 से 80,000 के बीच में आपको मार्केट में देखने के लिए मिलेंगे इसी में यह चार कवर के निके बाद फिर हमारा इनी के अंदर गेमिंग आ जाता है ग्राफिक कार्ट के साथ जो हमारा i5 Ryzen 5 या i7 Ry काफी देखा है जब भी students होते हैं बच्चे होते हैं अपने parents के साथ laptop लेने जाते हैं उन्हें graphic card वाला laptop चाहिए होता है web designing के लिए तो वो जाके डिवान करते हैं तो वहां पे जो sales person होते हैं वो कहते हैं जी आपको graphic designing के लिए आप gaming laptop चाहिए तो काफी parents ही अड़ते हैं नह लेना होगा यह मैं parents के लिए बता रहा हूं कि काफी parents उसके लिए मना कर देते हैं कि नहीं gaming laptop नहीं लेना लेकिन बच्चे को वेब डिजान के लिए तो उसके लिए gaming laptop ही लेना पड़ेगा चलिए स्टार्ट करते हैं हम quad core pentium quad core pentium intel cell phone यह हम बात करेंगे AMD के एथलों के देख अगर आपके बच्चे ने सिरफ अभी आपका एक तो बच्चा six seven से चोटा है अभी उनको बहुत ज्यादा working नहीं करनी है उन्हों सिरफ आप चाहते हैं कि वो surfing करे word excel powerpoint पर work करें या जो online classes होती है आजकल teachers काफी online classes लेते हैं चुटी वाले दिन कभी भी तो वो ले ले तो उस purpose के लिए यह टाइप का laptop enough है आप easily इसमें यह सारे काम कर सकते हैं तो थर्टी थाउदन के पर जो यह प्रोसेसर हैं यह उन्हीं working के लिए आपने accounting भी करनी है आप accounting भी कर सकते हैं बहुत ज्यादा हैवी प्रोसेसर जो बहुत ज्यादा softwares आते है यह भी softwares आते तो उ इसमें लोगों आप लोगों को कर सकते हैं इसमें लोगों आप लोगों को एक confusion हो रहती है कि 14 इंचिस का laptop लें 15.6 इंचिस का करूँगा क्योंकि जितना laptop का साइज छोटा होता चला जाएगा उतना जब आप study कर रहे होंगे आप रीडिंग कर रहे होंगे आपको आइस पर उतना ही ज्यादा strain आएगा इस series के अंदर RAM हमेशा आपको 8GB मिल जाएगी DDR को मैं बहुत ज्यादा technical में नहीं जाओंगा मैं आपको पहले बता दू यह आपको सिर्फ यह डिसाइड करने के लिए कि हम किस सेग्मेंट का laptop लें तो इसलिए बहुत ज्यादा स्पेसिफिक मैं नहीं जा रहा हूं सिर्फ भार ही भार से आपको ऐसे 8GB RAM अब वो DDR4, DDR5 में आपसे डिसकस नहीं करूँगा इस वाले अभी स 24,000 के अंदर मार्केट में मिल जाते हैं मैं आपको फिर फिर बिल्कुल भी नहीं करूँगा आप लेते ही आपको SSD अफगेड करानी पड़ जाएगी 15.6 इंचिस के अंदर आपकी HD और Full HD स्क्रीन मार्केट में इसमें देखने को मिल जाती है अब हम भढ़ते हैं आगे फिर यह वाले प्रोसेसर बिल्कुल बत लीजिएगा आप कम से कम i3 राइजन 3 पर जरूर जाएगा जो एप्रोक्सिमेटली मार्केट में 40,000 के रेंज में रहते हैं प्राइस भी मैं आपको एप्रोक्सिमेटली बता रहा हूं दिए थोड़ा ऊपर नीचे जरूर रहेगा मैं आपको एक रेंज देके चल रहा हूं तो i3 और राइजन 3 के अंदर आप मोस्टी अपनी वर्की कर सकते हैं मैं यहाँ पर और बड़ा क्लियर कर देता हूं क्योंकि लोगों के माइन में काफी होता है कि AMD के जो राइजन प्रोसेसर होते हैं वो हीट करते हैं मैं आपको राइजन 3 का पसंद आ रहा हूं वो एक दो जार रुपे मार्केट में सस्ता भी हो और उसमें आपको ग्राफिक भी मिल रहा हो तो आप बिल्कुल मत परिशान होएगा कि हम AMD वाला लापटप नहीं लें हम इंडल i3 ही ले तो आप इसमें सारी वर्किंग हो जाएगी आप जो भी आप कोडिंग प्रोग्रामिंग वगारा आप जो सोच रहे हैं इसमें आपको रहां अगर देखेंगे तो आठ जीपी मिलेगी और पांसो बीडारा जीवी बहुत कम आपको इसमें वन टीवी देखने को मिल सकती है लेकिन वन टीवी एसेडी देखने को नहीं आपको इसलिए यह सेग्मेंट आपके लिए है स्क्रीन इसमें भी आपको मार्केट में फुल एजडी मिल जाएगी एजडी फुल एजडी दोनों मिलती है इसमें आठ जीवी रहें पांसो बारा जीवी एसेडी रहा आप एक बार को इसमें 16 जीवी कर सकते हैं इन जबने सेग्मेंट में आते हैं बोस्ती समय रेम डिमूवेबल होती है आप इसली 16 जीवी इसमें कर सकते हैं आप मत भागेगा पीछे की इसमें कोißtरा जीवी दे रहा है या नहीं अगर आपके बजट में आ रहा है 16 जीवी तो आप ले लिजएगा तो दोस्तों अब हम बढ़ते ह आगे की तरफ 50,000 की रेंज के लाप्टॉप के पास देखे इस रेंज में हमें आई 5 और राइजन 5 मिल जाते हैं यहां पे हमें रैम 16GB मिल जाएगी SSDB आपको इसमें 512 और 1TB के अप्रॉक्स मिल जाएगी 1TB के जो होगा वो अबव 50 चला जाएगा 50 के अप्रॉक्स में हमारा 512GB तक रहेगा अब आप किसके लिए चाहिए आई 5 या राइजन 5 मैं यहां से यह बता दो यहां से आई 5 और राइजन 5 में ग्राफिक्स की भी ऑप्शन्स शुरू हो जाती है अगें जिसको हम गेमिंग लाप्टाप के नाम से जानते हैं मार्केट में जबकि मैं कई बार मेरी बात डिसक पाइजन 5 नोन ग्राफिक्स के लिए जो इसमें इन बिल्ड ग्राफिक्स होता है कि जैसे इंटल आईरीस हो गया यूएजडी हो गया या AMD के अंदर जो इन बिल्ड ग्राफिक्स आते हैं रेडियों के उन प्रोसेस लाप्टाप्स की स्क्रीन इसमें आपको 99 परसें सब ल में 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 अब हम बात करेंगे उन स्टुडेंट्स की जिनको ग्राफिक कार्ड की नीड होती है ग्राफिक नीड के किन को होती है देखे कि आप कोई भी ग्राफिक से रिलेटिड वरकिंग कर रहा हूं आपने वेब डिजाइनिंग करनी है आपने 3ds Max यूज करना है तो उन सब working के लिए अभी तक जो हमने 50,000 की discussion किया है वो laptop आपके लिए work नहीं करेंगे आप अगर high photoshop या cold में भी काम गरना चाहते हैं तो भी आपको above 50,000 भी laptop पे जाना पड़ेगा वो भी graphic card के साथ जी हां dedicated graphic card होना बहुत जरूरी है मैं यहां पे भी share कर देता हूँ market में काफी लोग जाते हैं तो जो sales person होते हैं वो जो shared graphics होते हैं वो आपको दिखा के बता देंगे कि देखे graphic card है लेकिन कभी भी shared graphics पे नहीं है आप screen पे देख रहे हों कि यह जो dedicated graphics होती है VRAM जिसको कहते हैं जो आज की rate में mostly 4GB, 6GB या 8GB आपको सबसे ज्यादा market में देखने क लेगा इसी graphic card पे जाएगा और यह graphic card mostly आपको Nvidia के जी हाँ Nvidia RTX graphic card होना जरूरी है अब हम बात करेंगे इसमें आप कौन सा choose करें देखे अगर आपने working कर नहीं है जिस टाइप के आप video editing भी कर सकते हैं आप web designing तो graphic card आता है 20-50 Nvidia RTX तो यह आपके लिए काफी होता है देखे यहा जाता है कि अगर आप 20-50 का लेंगे आप rendering कर रहे हैं आप 30-50 पर रेंडर करेंगे 20-50 graphics पर रेंडर करेंगे तो थोड़ी speed का difference आ जाएगा यह ऐसे ही इसमें RAM 8GB 16GB 32GB यह 3 RAM चलती है तो यहां पे सिरफ और सिरफ आपका budget matter करता है मैं यहां पे कहूंगा जरूर आपको कि अ जाते हैं तो at least Ryzen 5 या Ryzen 7, i5 या i7 यह चार प्रोसेसर हो और प्रोसेसर के last में H जरूर हो वैसे तो कहने की जरूर नहीं है जितने भी gaming laptop होता है सब में H जरूर होता है या Hs होता है या Hx होता है आप Hx में जाएंगे वो और higher जाएगा Hs भी higher होता है सबसे basic में H आता है gaming laptops के अंदर तो यह चार प्रोसेसर है हमारे Ryzen 5, Ryzen 7, i5, i7 उसके साथ 16GB RAM होनी आपके जरूर यह DDR4 हो, DDR5 होगी तो और ज्यादा बेटर है DDR4 है तो भी आपका चल जाएगा अगर आप यह मत सुचेगा 8GB का मेरे budget में आ रहा है तो मैं ना लूँ आपका 8GB में बजट में आ exclusive store चे लिए या service center से आप वहां से अपगेड करेए को बाहर मत रहेगा SSD आपको इनमें 512 देखने को मिलेगी 1 TV आपको अपगेड कर सकते हैं काफी आपको 1 TV देखने के लिए मिल जागी या अब हम आ जाते हैं इसमें graphics पे देखे अगर आप 60,000 की range में हैं तो आपको graphics मिले तो मैं आपको यही prefer करूँगा कि अगर आपका processor Ryzen 5 है लेकिन आपको graphics 30,50 मिल रहा है तो आप उसको prefer करिएगा अगर उसी budget में आपको i5 30,50 के साथ मिल जाता है तो आप उसमें बाकी चीजे compare करके भी choose कर सकते हैं उसके उपर आप 70,80,90 की range में हमारे i7, Ryzen 7 आ जाते हैं उ 6GB 40,50 फिर आगे 8GB 40,50 यह आगे बहुत बढ़ते चले जाएंगे यह हम next video में discussion करेंगे यहां के बाद आपको depend करता है budget आप जितने पैसे डालेंगे उतने आपकी performance laptop की better होती चली जाएगी 20,50 graphics basic है आज की rate में उसका 30,50 है 40,50,40,60 अच्छा 30,50 की range में भी 30,60,37,30,80 तक laptop आ रहे थे लेकिन आप जो market में आपको मिलेंगे वो mostly 40,50,40,60 यह 40,70 यह 40,80 में मिलेंगे तो आप इस segment में जितने graphics आप ऊपर बढ़ाते चले जाएंगे उतने आपके laptop की performance बढ़ती चलियाएगी आपका जितना budget है आप डालते जाएगे आप जितना आप डालेंगे उतना ही आपकी speed up पे आपकी काम के performance पे फरक पड़ेगा अच्छा gaming में भी मैं आपको बता दू इसमें एक matter हो करता है जो मैं आपको बताना भूल गया screen का जरूर याद रखेगा जो आपके hertz होते है नॉर्मली 60 hertz की screen आती है जितने भी हम laptop अभी अपने discussion किया लेकिन हमें gaming के लिए या हमें जितने भी अपने working करनी होती है तो हमें 144 hertz minimum चाहिए होते है हमें 144 hertz screen याद कर रहे हैं जिसमें color की accuracy चाहिए जैसे आपका photoshop होता है coral row होता है जिसमें आपको color की accuracy चाहिए होता है या काफी designing होती है जिसमें color की accuracy चाहिए होती है तो screen में याद रखेगा कि 100% RGB जरूर हो gaming laptop लेते वे यह दो तीन चीज़े माइनी रखती है एक processor दूसरा उसका graphic card screen के hertz और उसका sRGB अगर आपके color accuracy की working इतनी नहीं है तो आपका 45% NDSC आता है तो आपकी उस पर भी working easily हो जाएगी और अगर हम gaming के laptops की बात कर रहे हैं तो मैं आपको बता देता हूं कि अगर आप HP में जा रहे हैं तो HP में Victor series आती है जो gaming की series होती है अगर आप Dell में जा रहे हैं त लिनोवो में lock series है जो आपको gaming की series मिलेगी और अगर आप Asus में जाते हैं तो tough series आपको gaming की मिलेगी हाला कि इन से उपर भी होती है जैसे HP में Omen series है डेल में आपका Alienware है आपका Legion है लिनोवो में या ROG या Asus में इन सब में क्या फरक है यह पहुत हायर category में चली आती है इसके Victus, G series यह हम बात करें lock की या tough series की यह आपकी mostly 50 to 50,000 से 1 lakh की range में आपको यह laptop में जाएंगे यह आपके सिरफ बजट पर डिपेंड करेगा कि अब आप इसमें से कौन सा laptop चूज करें दोस्तों इस वीडियो में मैं इसको यहीं तक रखना चाहूँ क्योंकि वीडियो बहुत करेंगे जितने भी हाइएंड होते हैं अगर आपके बजट की टेंशन नहीं है बहुत सारे laptop आते हैं काफी काफी ब्रैंड के अंदर मैं वो सब करने की कोशिश करूँगा उनके भी problem को अगर आपको इसमें कहीं कमी रहेगी हो तो मुझे जुरू बताएगा अभी दर आपने हमारा लाइक जुरू कर दीजेगा आगे भी हम ऐसी इंफॉर्मेटिक वीडियो अब आपके लिए लेके आते रहेंगे और laptop को अन्बॉक्स करके तो आपको हम दिखाते ही रहेंगे दोस्तों वीडियो के अंतर हमारे साथ बने रहेंगे बहुत बहुत निवाद पसंद आईए तो लाइक जुरू कर दीजेगा शेर जुरू कर दीजेगा मिलेंगे अगली वीडियो में नई लाप्तॉप के साथ तब तक के लिए जाएगे